क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. बीते शनिवार को देश के गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े चुनावी रणनीतिकार amit shah ने मध्यप्रदेश में अपनी चुनाव रैलियों के दौरान एक बात कही थी और वो बात बड़ी महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा था कि मध्यप्रदेश के चुनाव का जो नतीजा होगा वह भारत के चुनावी नतीजे को प्रभावित करेगा, यानी एक तरह से मध्यप्रदेश का जो रिजल्ट होगा वो संपूर्ण देश के चुनाव यानी 2024 की जो तस्वीर है उसको एक तरह से तय करेगा। अब जहां भी चुनाव होता है किसी बड़े राज्य में, नेता लोग ऐसा ही कहते हैं। बिहार में होगा, अगर मान लीजिए असेंबली होती, आज असेंबली election होती तो लोग कहते कि साहब आपके यहाँ का जो चुनाव है वही देश को प्रभावित करेगा। यूपी का होता तो बेशक कहा जाता। तो ये एक रिवाज है, लेकिन ये बात जरूर सही है कि मध्यप्रदेश जहां पर 230 सीटों के लिए चुनाव हो रहा है असेंबली का, जितने चुनाव हो रहे हैं असेंबली के उसमें सबसे बड़ा राज्य है और एक तरह से तस्वीर भी इसकी काफी हद तक भारत जैसी है। मिला-जुला समाज है, हिंदी का क्षेत्र है, हिंदी भाषी, भारतीय जनता पार्टी बहुत मजबूत रही है, RSS का बहुत जबरदस्त प्रभाव है, लेकिन सरकार के खिलाफ जबरदस्त एंटी-इनकम्बेंसी है। तो एक पहलू अगर आप देखिए कि इतनी जबरदस्त एंटी-इनकम्बेंसी के बावजूद अगर भारतीय जनता पार्टी मध्यप्रदेश में चुनाव जीतने की स्थिति में आ जाती है, कल्पना कीजिए, तो इसका मतलब कि वो देश में खासकर साउदर्न इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में भी, और मैं तो कहूंगा कि उत्तर भारत के भी कई राज्यों में मोदी सरकार के खिलाफ भी एंटी-इनकम्बेंसी है। इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता है। यह मैं नहीं कह रहा हूं कि पूरी तरह रिजेक्ट करने की मुद्रा में अवाम है, लेकिन 2019 की तरह, 2014 की तरह तो माहौल आज नहीं है इतने सालों के बाद। तो ऐसी स्थिति में अगर वो मध्यप्रदेश को भी मैनेज कर लेते हैं इस चुनाव में, तो निस्संदेह वह केंद्र के चुनाव को भी मैनेज करने की स्थिति में आ सकते हैं अपने बेहतर चुनाव प्रबंधन के आधार पर।
लेकिन मध्यप्रदेश की चुनावी असलियत क्या है? हम अगर वहाँ के सामाजिक समीकरणों के हिसाब से देखें, राजनीतिक दलों ने जो उम्मीदवार अपने पेश किए हैं उसके आधार पर देखें, और जो दावे किए जा रहे हैं अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी से, और अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी का यानी दो पार्टी वहाँ पर प्रमुख हैं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, इनके जो, इनका जो सांगठनिक ढांचा है, ये तीन पहलू, इन तीन पहलुओं की रोशनी में हम आज अपने इस एपिसोड में मध्यप्रदेश के चुनाव पर कुछ बात आपके सामने रखना चाहते हैं। दोस्तों, एक बात बिल्कुल साफ है कि मध्यप्रदेश में, जैसा मैंने पहले कहा कि कांग्रेस ऊपर है और भारतीय जनता पार्टी कुछ नीचे है। पहले बहुत ज्यादा नीचे थी। शुरू जब हुआ चुनाव का माहौल तो ऐसा लगता था कि भारतीय जनता पार्टी बहुत पीछे है। shivrajsinghchouhan की सरकार ने 18 साल, मतलब BJP 18 साल से है, और डेढ़ साल को अगर छोड़ दिया जाए जो kamalnath ने शपथ ग्रहण की, उनकी सरकार चली पिछले चुनाव के बाद, लेकिन वो फिर चली गई डेढ़ साल के बाद। पूरी की पूरी कांग्रेस पार्टी में इतना बड़ा चंक जो चला गया BJP की तरफ, ज्योतिरादित्य सिंधिया वगैरह तमाम लोग, उसके बाद एक तरह से चुनाव हड़प हो गया। आई मीन ऐसा लगा कि चुनाव के जो नतीजे हैं उसको BJP ने हड़प लिया है। इसीलिए rahul gandhi लगातार कैंपेन में कह रहे हैं कि ये सरकार जो मौजूदा है BJP की, वो जनता के जनादेश से नहीं बनी है, ये चुनाव के जनादेश की चोरी करके बनी है। तो शुरू जब हुआ चुनाव का प्रचार तो ऐसा लगता था कि BJP बहुत बुरी तरह हारने जा रही है ये चुनाव। लेकिन आज की स्थिति में अपने संगठन के बल पर, बुनियादी तौर पे RSS का जो गठन वहाँ पर संगठन है, उसके बल पर हर जिले में जो BJP का अपना संगठन है, चुनाव प्रचार के लिए जो उसके पास संसाधन है, बेशुमार संसाधन है, इनके बल पर उसने निस्संदेह जो शुरुआती दौर में माहौल था उससे थोड़ा बेहतर अपनी आप को किया है और काफी नजदीक वो पहुँची है। कितना नजदीक पहुँची है ये तो जमीन पर जो लोग देख रहे हैं वो बता सकेंगे। जनता की नब्ज पहचानना, खासकर भारत की जनता की, और वो भी रूरल पॉपुलेशन की। शहरों में तो लोग बोल भी देते हैं, गाँव में तो लोग बोलते हैं, आप पूछेंगे भैया किसको वोट दे रहे हो, वो बोलेंगे भैया जिसको कहो उसको दे दें, आप मुस्कुराएँगे।
वो कहेंगे कि भैया सरकार कैसे चल रही है, वो बोले अच्छा ही चल रही है। और kamalnath जी की सरकार कैसी थी, वो बोलेगा वो भी अच्छी ही थी। तो ऐसी बात करने वाले लोग गांव में आपको बहुत मिल जाएंगे। तो वो बिल्कुल अपने को एक्सपोज नहीं करते। और यही कारण है कि आमतौर पे कई बार ऐसा देखा गया है कि जो एग्जिट पोल होते हैं टेलीविजन चैनलों के, वो गलत साबित हो जाते हैं, खासकर जो गैर शहरी क्षेत्र जहां पर जिन प्रदेशों में ज्यादा है वहां। तो दोस्तों आज की स्थिति अगर देखा जाए तो निस्संदेह कांग्रेस पार्टी बहुत अच्छी स्थिति में है, लेकिन कांग्रेस का जो सबसे निगेटिव पॉइंट है कि उसके पास दो मूर्त हैं, एक kamalnath जो मुख्यमंत्री के पद के दावेदार उम्मीदवार हैं और दूसरे दिग्विजय। ये दो मूर्त हैं, लेकिन संगठन BJP और RSS के मुकाबले वो कहीं नहीं है। पहले तो और भी कहीं नहीं था, लेकिन इधर अगर देखा जाए तो डेढ़ दो सालों में संगठन में निस्संदेह थोड़ी बेहतर स्थिति आई है। मैंने स्वयं मध्यप्रदेश के कई जिलों में फोन करके पत्रकारों से लेकर के और राजनीतिक कार्यकर्ताओं तक से इस बात की तस्दीक की, पुष्टि की कि हाल के कुछ समय में कांग्रेस का संगठन थोड़ा सा बेहतर हुआ है, वरना इसके पहले तो नेता थे, हर जिले में एक नेता, हर कमिश्नरी में एक नेता और पूरे प्रदेश में दो या तीन नेता। यह है कांग्रेस। तो कांग्रेस की स्थिति जो है वो निश्चित रूप से पहले के मुकाबले सुधरी है, लेकिन जनता इस चुनाव में BJP से निस्संदेह निस्संदेह बहुत नाराज नजर आ रही है। एक एंटी-इन्कम्बेंसी है, लोग ऊब चुके हैं, 18 साल एक ही तरह की पार्टी, एक ही तरह का मिजाज, एक ही तरह के नारे, एक ही तरह की नीतियां। और ये पहला चुनाव बहुत वर्षों बाद है भी उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश का, जहां पर भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में दावा करती है कि पूरा अपर कास्ट उसके साथ है, लेकिन इस चुनाव में मध्यप्रदेश के अपर कास्ट का एक बहुत उल्लेखनीय हिस्सा कांग्रेस का साथ देता बिल्कुल नजर आ रहा है। अनेक क्षेत्रों में ऐसा लगता है कि लोग ऊब चुके हैं, उनको भी समझ में आ गई है बात कि इससे काम नहीं चलेगा, केवल हिंदुत्व और केवल अपर कास्ट के नाम पर आप राजनीति करें, भले ही आप मुख्यमंत्री कोई पिछड़ा बना दें या किसी और, और किसी समाज के लोग को बना दें, लेकिन राजनीति अपनी करें। तो अपर कास्ट भी जो है वो दुखी है। इसका मतलब है कि मुख्य रूप से वो रोजगार के कारण दुखी है, उनके लड़कों को भी, उनके बच्चों को भी नौकरियां नहीं मिल रही हैं, महंगाई बेशुमार है, बहुत चंद लोग अमीर हैं हर जगह हर समाज में, ज़्यादा लोग गरीब हैं या साधारण हैं, तो उनको भी तकलीफ है।
इसके अलावा जो ओबीसी है उसका एक बड़ा हिस्सा BJP को वोट देता रहा है, लेकिन इस बार BJP में, BJP को में के ओबीसी वोट बैंक में जबरदस्त विभाजन है। और मैं तो कहूंगा कि कांग्रेस ने, अगर कांग्रेस के टॉप लीडरशिप ने प्रदेश की, अगर सच पूछिए तो मध्यप्रदेश में कांग्रेस के प्रॉस्पेक्ट को अगर उसकी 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 आ, उसकी संभावनाओं को अगर किसी ने पुख्ता किया है तो वो rahul gandhi हैं और priyanka gandhi हैं। लेकिन जो प्रदेश के जो नेता हैं वो बहुत सारी चीजों को समझ नहीं पा रहे थे शुरू में। इन नेताओं के कारण उनको समझ में बात आई कि स्ट्रेटजी के तौर पे और टैक्टिक्स के तौर पे क्या-क्या किया जाना चाहिए। जाति जनगणना के प्रश्न को मैनिफेस्टो में शामिल करके कांग्रेस पार्टी ने, जो निसंदेह rahul gandhi और उनके जो सलाहकार हैं उनके कारण ऐसा हुआ है, तो इससे मध्यप्रदेश की कांग्रेस को इस चुनाव में काफी बड़ी ताकत मिली है, खासकर ओबीसी समाज में, दलित समाज में और हर उत्पीड़ित समाज में। तो BJP के साथ जो लोग पहले पुख्ता ढंग से खड़े रहते थे ओबीसी के लोग, कि ओबीसी का मुख्यमंत्री है, ओबीसी का मुख्यमंत्री बनेगा, वो काफी हद तक टूटा है। और चूंकि रिजर्वेशन के इशू को लेकर, ईडब्ल्यूएस को लेकर रोजगार में कमी है, जो ओबीसी को रिजर्वेशन निर्धारित भी है उससे भी कम मिल रहा है, इन चीजों को लेकर ओबीसी को बात समझ में आई है। मध्यप्रदेश में आमतौर पर राजनीतिक चेतना दूसरे कई और प्रदेशों के मुकाबले कम मानी जाती है, लेकिन कई बार वो फैसले भी ऐसे करता है जो अद्भुत होता है। अब आप बताइए, पिछले 2019 के चुनाव में ये फैसला कितना अजीब था कि 29 सीटें जिस प्रदेश में है उसमें एक सीट केवल कांग्रेस को मिली थी, शेष सारी सीटें चली गई थी BJP के खाते में, जबकि प्रदेश के चुनाव में kamalnath की अगुवाई में 2018 में सरकार बनी थी। 2020 में उन लोगों ने सरकार को छीना, लेकिन ज्यादा सीटें तो कांग्रेस को आई थी विधानसभा में, BJP को नहीं आई थी। हां, वोट ऑफ परसेंटेज थोड़ा सा ज्यादा था, लेकिन प्रचंड बहुमत आ गया मध्यप्रदेश के लोकसभा के चुनाव में। तो यह देखना इस बार जरूरी है कि क्या narendra modi और amit shah की कैंपेनिंग का मध्यप्रदेश के लोगों में कितना प्रभाव पड़ता है। क्या वो सचमुच केंद्र में अभी भी BJP को देखना चाहते हैं, तो कहीं इसका रिफ्लेक्शन असेंबली election में ना हो जाए। लेकिन जो जमीनी स्तर पर काम करने वाले कार्यकर्ता, वहां के जर्नलिस्ट और समाजशास्त्री, जिनसे मेरी बात हुई है पिछले दो दिनों में लगातार, तो उनका आकलन यह है कि बिल्कुल इसका उतना असर नहीं पड़ेगा जो 2019 में हमने देखा है।
केंद्र के नेता अपनी जगह हैं, लेकिन राज्य स्तर पर BJP से जो क्षुब्ध लोग हैं वो अपना निर्णय बदलने वाले नहीं हैं। हाँ, संगठन और कैंपेनिंग के बल पर और संसाधन के बल पर, संसाधन आप समझिए, संसाधन विद इन द कोर्ट, उसके बल पर चुनाव के महज दो तीन दिन, आज चुनाव प्रचार समाप्त हो रहा है, तो उसमें मध्यप्रदेश की कांग्रेस, मध्यप्रदेश में BJP हर संभव कोशिश करेगी कि जो अभी वो पीछे चल रही थी उसको कैसे काउंटर करे। कांग्रेस के पास उस तरह का पुख्ता संगठन नहीं है, उसके पास नेता कुछ हैं, जहां जो चुनाव लड़ रहा है उसके इर्द गिर्द उसके रिश्तेदार, नातेदार, दोस्त और उनकी जात बिरादरी के लोग, समाज के लोग जो उनको प्यार करते हैं, समझते हैं कि ये ठीक उम्मीदवार हैं, वही लोग हैं। उनके पास कोई RSS नहीं है कांग्रेस के पास। तो ऐसी स्थिति में अगर कांग्रेस ने डेढ़ दो सालों में जो संगठन में एक काम किया है, अगर वो वाकई कारगर साबित हुआ तो BJP की बढ़त पाने की कोशिश को वो काउंटर कर सकते हैं, या जो बहुत पीछे BJP है वो कांग्रेस के बिल्कुल नजदीक आ जाए या आसपास खड़ी हो जाए, उस प्रक्रिया को रोक सकते हैं। इसीलिए rahul gandhi बार-बार कांग्रेसियों को का आह्वान कर रहे हैं कि 150 सीट पानी है, 150 सीट पानी है, और जनता से भी कह रहे हैं कि हमें आप जिताइए केवल नहीं, हमको 150 सीट दीजिए ताकि हम मुकम्मल राज कर सकें, एक बेहतर सरकार दे सकें, ये सरकार को हड़प न सकें, यानी BJP वाले सरकार को फिर तोड़ न सकें। और सरकार को जिस तरह तोड़ा BJP ने, उसका निसंदेह बहुत असर पड़ा है समाज में, समाज के लोग नाराज हैं। तो ये चुनाव बड़ा दिलचस्प है और निश्चित रूप से ये चुनाव मध्य भारत का देश की राजनीति को प्रभावित कर सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन देखना है कि कांग्रेस की स्ट्रेटजी, कांग्रेस की आइडियोलॉजी इस बार मध्यप्रदेश के लोगों को कितना, कितनी अपील करती है, और भारतीय जनता पार्टी का जो आश्वासन का पुलिंदा है, बहुत सारी वो बातें कह रही है, बहुत सारे नए-नए प्रोग्राम्स लेकर आ रही है, क्या इससे वो एंटी-इनकम्बेंसी जो है, सरकार से जो निराशा रही है बहुत सारे कारणों से, क्या उसे वो भूल जाएंगे? तो देखिए होता है क्या। आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।